हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Mahendras पे, महिंद्रा के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है फरिया और मैं लेकर के आई हूँ मिशन SSC 2024 आप सभी के लिए। तो कैसी रही आपकी होली? I hope आप सभी ने होली बहुत इंजॉय की होगी। कल रंग वंग खेल करके अब आप बिल्कुल बढ़िया फ्रेश हो चुके होंगे। होली का त्यौहार है, खुशियाँ बांटिए सभी के साथ। आज भी ऑब्वियसली फेस्टिवल का दिन है तो दो तीन दिन फेस्टिविटीज़ अच्छे से चलती हैं, रिलैक्स करके। आप कोशिश ये किया करिए आपके आसपास के जो ऐसे लोग हैं जो सेलिब्रेट नहीं कर पाते हैं, आप उनको भी मदद करिए ताकि उनको भी त्योहारों की थोड़ी सी खुशी मिल सके। I hope आप सभी ने बढ़िया से होली मनाई होगी, लेकिन पढ़ाई भी ज़रूरी है। जैसे मैं हमेशा आपके लिए बोलती हूँ कि पढ़ाई साथ ही साथ चलती रहनी चाहिए, क्योंकि अगर पढ़ाई नहीं करोगे तो फिर सेलेक्ट नहीं होगे, सेलेक्ट नहीं होगे तो आगे आने वाली होली में आप टेंशन में रहोगे कि अरे अब मैं क्या करूँ। तो इस साल इस होली पे आपको प्रण लेना चाहिए कि मैं क्या करूँगा और अच्छे से तैयारी करूँगी। अच्छे से तैयारी करने के बाद हम क्या करेंगे, बढ़िया सिलेक्शन लेंगे और ऑफिसर बन के अपने घर वालों के लिए आने वाले फेस्टिवल्स को और अच्छा करेंगे। तो आप सभी का स्वागत है चैनल पे। अगर चैनल पे आप नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सेशन मेरे अगर पसंद आ रहे हैं तो सेशन को लाइक किया करिए। देखिए कल की क्लास में हमने क्या डिस्कस किया था, हमने वर्ल्ड मैपिंग डिस्कस की थी। मैंने आपको बोला था कि जो हमारे सेशंस आएंगे होली के दौरान वो सारे केस पे बेस्ड होंगे, वर्ल्ड मैपिंग पे होंगे। तो क्योंकि पहले कुछ सेशंस में मैंने ये नोटिस किया था वर्ल्ड मैपिंग में काफ़ी ज़्यादा जो है डामाडोल सिचुएशन आप लोगों की रहती है, मतलब बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है वर्ल्ड मैपिंग पे। I hope कल की चीज़ें समझ में आ गई होंगी, नहीं समझ में आई हैं तो वापस से उस वीडियो को देखिए, वापस से चीज़ों को पढ़ने की कोशिश करिए, रिवाइज करिए, एटलस के थ्रू पढ़िए, तब चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। आज होली स्पेशल क्लास है, हम तीन दिन फेस्टिवल की सेलिब्रेशंस कर रहे हैं, साथ में होली स्पेशल क्लासेस भी चल रही हैं, पढ़ाई भी चल रही है। Miscellaneous सब्जेक्ट्स है बट कंटिन्यू हम किस चीज़ को कर रहे हैं, वर्ल्ड मैपिंग को ही कंटिन्यू करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो बचे हुए हैं उसको आज की क्लास में हम cover करेंगे। GK GS की क्लास है तो आप सभी का स्वागत है सेशन में, welcome once again. आप मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, GS बाय फरिया मैम। इसमें एक चैट ग्रुप भी बना हुआ है, चैट ग्रुप का आप इस्तेमाल करके क्या कर सकते हैं, अपने डाउट अपने क्वेश्चंस मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। वैसे इस ग्रुप पे क्या होता है, इस चैनल पे क्या होता है, जो भी सेशन के पीडीएफ होते हैं वो हम आपको प्रोवाइड कर देते हैं ताकि रिवीजन में आपके लिए आसानी हो जाए। बट मैं हमेशा आपको बोलती हूँ, सपोर्ट ये कहते हैं करते हैं हम आपके हैंड नोट्स बनाया करो, जितना हैंड नोट्स आप बनाओगे उतना बेटर होता है। चीज़ों को खुद से लिखिए, याद करिए, वरना पीडीएफ तो मिल जाता है लेकिन एग्जाम टाइम में पीडीएफ इतना काम नहीं आता जितने आपके हाथ के खुद के बनाए हुए नोट्स काम आते हैं, तो उसको ज़रूर किया करिए। चलिए बहुत बातें हो गई, बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। Which one is the southern most point of African continent? अफ्रीकी महाद्वीप का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? Cape Horn, Cape Froward, Santo Antao या केप अगुल्हास? आपके पास थर्टी सेकेंड्स का टाइम है तो सभी लोग इसका आंसर जरूर करें।
सबसे दक्षिण बिंदु अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का क्या है? कल की क्लास में भी हम लोगों ने अफ्रीका के बारे में काफ़ी चीज़ें पढ़ी थी कि लेक टिटिकाका कहाँ पे है या रिफ्ट वैली कहाँ पर है, तो वो चीज़ें अफ्रीका के रिलेटेड थी। आज सवाल है अफ्रीका के कॉन्टिनेंट पे कि कौन सा पॉइंट है जो सदर्न मोस्ट पॉइंट है अफ्रीका का। चलो समय हो गया समाप्त। जितने लोगों ने भी डी आंसर दिया है आप सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। केप अगुल्हास जो है वो सदर्न मोस्ट पॉइंट है किसका? अफ्रीका का केप अगुल्हास। अगर आप मैप के थ्रू इसको समझें तो ये देखिए, ये है पॉइंट, है ना, दक्षिणतम बिंदु है किसकी? अफ्रीका की। अगुल्हास करंट यहाँ पे बहता है, ये भी अच्छा एक चीज इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि अगुल्हास को इसीलिए मैंने पूछा ताकि आपको ये पता हो कि अगुल्हास करंट भी है। ये पूरा मुजा, ये क्या है, ये क्या चीज है? मडागास्कर है, है ना, मडागास्कर है ये, और ये है आपका अफ्रीका का महाद्वीप। इन दोनों के बीच में एक करंट जो है, ओशनिक करंट होता है, यानी महासागरीय करंट बहता है जिसे हम बोलते हैं अगुल्हास करंट। ये करंट है कैसा? ये है वार्म करंट। तो अगर कभी सवाल पूछ लिया जाए कि अफ्रीका के तट पे, है ना, ईस्टर्न साइड पे, पूर्वी तट पे कौन सा करंट बहता है, तो वो है आपका अगुल्हास करंट। नेचर कैसा है उसका? वार्म करंट है। वार्म क्यों है? क्योंकि देखिए इसका डायरेक्शन हमने क्या बनाया है इस तरीके से ना, यानी ये विषुवत रेखा से ध्रुवों की तरफ जा रहा है। तो आप जानते हैं कोई भी करंट अगर इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाता है तो वो कैसा करंट होता है? हमेशा वार्म करंट होता है, गर्म महासागरीय धारा होती है। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन क्लियर हो गया, क्लियर है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which one is the largest national park in Africa area wise? क्षेत्रफल की दृष्टि से अफ्रीका का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? Kruger national park, Selous national park, Ruaha national park या मुदुमू नेशनल पार्क। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा जा रहा है कि अफ्रीका का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है। आप सभी जानते हैं कि अफ्रीका अपनी वाइल्ड लाइफ के लिए जाना जाता है। इनफैक्ट जब भी आपने वीडियोस वगैरह देखी होंगी अफ्रीका को लेकर के, तो आपने जनरली देखा होगा कि वहाँ पे जिराफ आ रहे हैं, लायंस दिख रहे हैं, टाइगर्स दिख रहे हैं, हाथी दिख रहे हैं। तो अफ्रीका को जाना जाता है उसकी नेशनल कह सकते हैं वाइल्ड लाइफ के लिए। तो अगर एरिया के वाइज देखें तो सबसे बड़ा नेशनल पार्क जो हमें मिलता है अफ्रीका में वो है आपका मुदुमू नेशनल पार्क। ये कौन सी कंट्री में है? अफ्रीका तो महाद्वीप है पूरा, कौन सी कंट्री में लोकेटेड है? तो कंट्री का नाम है नामीबिया।
नामीबिया जो कंट्री है उसमें आपको अफ्रीका का सबसे बड़ा महाद्वीप यानी मुदुमू नेशनल पार्क दिखाई देता है। ठीक है, इसको 1990 में स्टैब्लिश किया गया था। इसकी अगर स्थापना की हम बात करें तो 1990 में इसको स्थापित किया गया था। और अगर हम पूरे एरिया को देखें कि कितना बड़ा है तो इसका एरिया है लगभग 737 स्क्वायर किलोमीटर। 737 स्क्वायर किलोमीटर है ये। और नामीबिया में पाया जाता है अफ्रीका का सबसे बड़ा महाद्वीप। ठीक, चलो बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्रूगर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? क्रूगर नेशनल पार्क कहाँ पर है? साउथ अफ्रीका में, जाम्बिया में, बोत्सवाना में या फिर नामीबिया में? क्रूगर नेशनल पार्क, समय शुरू हो गया है आपका, तो मुझे इसका आंसर बताइए जल्दी से सभी लोग, जितने लोग जुड़ रहे हैं आप सभी का स्वागत है सेशन में। क्रूगर नेशनल पार्क कहाँ पे पाया जाता है? अफ्रीका के नेशनल पार्क की आज हम बात कर रहे हैं, है ना, वाइल्ड लाइफ की बात कर रहे हैं। चलिए करेक्ट आंसर है बिल्कुल option number A South Africa. Correct answer है क्रूगर नेशनल पार्क मिलता है कहाँ पे? साउथ अफ्रीका में। जाना किस लिए जाता है? देखो अफ्रीका को वैसे भी हम क्या बोलते हैं, लैंड ऑफ बिग गेम्स। किसे कहा जाता है? अफ्रीका को लैंड ऑफ बिग गेम्स। अब इसका मतलब क्या होता है? यहाँ पे बड़े-बड़े जानवर दिखाई देते हैं जो आपस में पहले लड़ाई करते थे, शिकार होता था, तो उस चीज को लेकर के अफ्रीका का नाम रखा गया है लैंड ऑफ बिग गेम्स। तो अगर क्रूगर नेशनल पार्क की हम बात करें तो हमें यहाँ पे क्या फेमस मिलता है, क्या चीज है? पहली चीज वास्ट एक्सपेंस है, मतलब बहुत बड़ा है जो सिर्फ और सिर्फ जंगल ही जंगल है, विल्डरनेस जिसे बोलते हैं, वास्ट विल्डरनेस है। अपनी सफारी के लिए जाना जाता है, अफ्रीकन सफारी के लिए जाना जाता है ये national park. Very important. Kruger national park हमें मिल कहाँ पे रहा है? साउथ अफ्रीका में मिल रहा है। ठीक है, लगभग अगर हम इसमें वैरायटी देखें कि क्या-क्या मिलती है तो लगभग 250 से ज़्यादा वैरायटी आपको मिलती है वाइल्ड लाइफ की यहाँ पे। और पुराना आयरन एज सेटलमेंट की चीज़ें भी हमको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। आयरन एज सेटलमेंट काफ़ी पुराना है। ठीक है, तो Kruger national park South Africa. चलिए अगला सवाल, which one is the deepest river in the world? विश्व की सबसे गहरी नदी कौन सी है? गहराई के बारे में बात कर रहा है, आप सभी को ये तो पता है कि लंबी नदी कौन सी है, अब बताइए विश्व की सबसे गहरी नदी कौन सी है? अमेज़न रिवर, नाइल, कॉन्गो या नाइजर, कौन सी नदी है?
कौन सी नदी है जो सबसे ज्यादा गहरी नदी है? अमेज़न है, नील नदी है, कॉन्गो नदी है या नाइजर नदी है? डीपेस्ट पूछ रहा है ना, सबसे गहरी नदी, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कॉन्गो नदी। इसको पहले हम जायर नदी कहते थे, इसको पहले हम क्या कहते थे? जायरे नदी कहते थे, जायर रिवर के नाम से जानी जाती थी। अब इसका जो ओरिजिनल नाम है वो है कॉन्गो नदी। सबसे गहरी नदी है। अगर इसकी गहराई की हम बात करें तो आपको लगभग 220 मीटर डीप नदी आपको ये देखने को मिलेगी, 220 मीटर्स डीप आपको ये नदी देखने को मिलेगी। कॉन्गो की बात करें तो पहली चीज अफ्रीका की सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है, सबसे लंबी तो नाइल है, आपको पता है, नील नदी सबसे लंबी है। सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर किसकी है? अफ्रीका की। और विश्व की अगर हम बात करें, है ना, अगर हम विश्व की बात करें तो it is the third largest river in the world. पूरे विश्व में तीसरे नंबर पे आती है ये, थर्ड लार्जेस्ट रिवर। किस टर्म्स में? कि कितना पानी कैरी करती है, वॉल्यूम ऑफ वाटर, है ना, कि ये कितना पानी कैरी करती है, उसके हिसाब से कॉन्गो नदी आपकी क्या है, थर्ड नंबर पे आती है। गंगा आती है फर्स्ट नंबर पे, ठीक है, और उसके बाद आती है आपकी अमेज़न, है ना, अमेज़न आती है, अमेज़न नंबर वन पे है, फिर आती है गंगा और तीसरे नंबर पे आती है कॉन्गो। तो ये नदी है सबसे डीपेस्ट, मतलब, अ, सबसे गहरी नदी है, ढाई सौ लगभग 220 मीटर डीप है। अगर इसके सोर्स की बात करें कि ये नदी का स्रोत कहाँ से शुरू होता है, तो स्रोत हमें मिलता है लेक टंगनाइका। तो ये भी चाहो तो इसको लिख लो और आप एटलस में इसको जरूर दो, अ, मार्क कर लीजिएगा कि कहाँ पे है लेक टंगनाइका, ठीक है, ये क्या है, इसका सोर्स है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ते हैं। In which two countries of Africa Maasai tribes can be found? अगर मसाई जनजाति की बात करें तो ये अफ्रीका के कौन से दो देशों में पाई जाती है? Kenya, Tanzania, South Africa, Namibia, Congo, Angola, Egypt and Libya. Maasai tribe बहुत फेमस ट्राइब है, तो बताइए ये कौन सी दो कंट्रीज में पाई जाती है?
चलो सिंपल सा सवाल है, केन्या और तंजानिया इसका करेक्ट आंसर है। केन्या और तंजानिया में ये मसाई ट्राइब मानी पाई जाती है। ये किस लिए फेमस है? ये अपने कल्चर के लिए जानी जाती है और सबसे ज्यादा जरूरी फेस पेंटिंग। ये ट्राइब जो है अलग अलग की डिजाइन्स चेहरे पे बना करके रखते हैं, कल्चर के लिए जानी जाती है। वाइब्रेंट कलर्स के कपड़े पहनते हैं तो वाइब्रेंट क्लोथिंग के लिए जानी जाती है ये ट्राइब। अफ्रीका के कीनिया और तंजानिया में आपको ये ट्राइब देखने को मिलती है। ठीक, चलो बढ़ते हैं अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। लेक तोपो कहाँ पर है? तोपो झील कहाँ पर स्थित है? फिजी, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या साउथ कोरिया? लेक तोपो कहाँ पर है? चलो जितने लोगों ने भी आंसर दिया है कि लेक तोपो लोकेटेड है ऑस्ट्रेलिया में, उन सबका आंसर गलत है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया नहीं, करेक्ट आंसर है New Zealand, option number C. Lake Taupo located है कहाँ पे? न्यूजीलैंड में। इनफैक्ट ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों को अगर मिला लिया जाए तो लार्जेस्ट लेक है वहां की, लार्जेस्ट लेक है। इसका साइज समझ लो ऑलमोस्ट इतना बड़ा है कि पूरा सिंगापुर इसमें अट जाएगा, है ना। कंपैरिजन अगर किया जाए सिंगापुर से तो सिंगापुर का जो शहर है, देश है, पूरा देश समा जाएगा इस लेक तोपो में। ये कहाँ पे लोकेटेड है? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था, एक ज्वालामुखी फटा था, उसके बाद ही इस लेक का फॉर्मेशन हुआ था, लोकेटेड इन न्यूजीलैंड। नेक्स्ट, अच्छा चाहो तो आप देख भी सकते हो, ठीक है। ये मैंने मैप इसीलिए आपके लिए लगा दिया था ताकि आप कुछ चीज़ें समझ लें कि क्या चीज़ कहाँ पे है। जैसे अगर ये है न्यूजीलैंड, यहाँ पे लोकेटेड है आपका नॉर्थ आइलैंड, तस्मान सी है ना, अलग करता है किसको? न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया को। बे ऑफ प्लेंटी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। वेलिंगटन क्या है? न्यूजीलैंड की कैपिटल है, है ना, न्यूजीलैंड की कैपिटल है। कुक स्ट्रेट इन दोनों आइलैंड्स के बीच में लोकेटेड है आपका, कुक स्ट्रेट दोनों आइलैंड्स के बीच में है।
ठीक है, चलिए, ठीक है, तो इन चीज़ों को कुछ थोड़ा बहुत मैप के थ्रू आप पढ़ते रहेंगे, अगर मैप के थ्रू नहीं पढ़ोगे तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। The largest reservoir of fresh water is, ताज़े पानी का सबसे बड़ा भंडार क्या है? पॉन्ड, लेक, ग्लेशियर या ground water? Question number seven, सबसे ज्यादा फ्रेश वाटर, खारा पानी नहीं, ऐसे खारा पानी अगर हम देखें, देखो पानी दो तरीके का होता है ना, एक फ्रेश वाटर होता है मीठा पानी जिसे हम बोलते हैं, और दूसरा होता है कैसा, ब्रैकिश या सॉल्टी वाटर। तो ब्रैकिश वाटर तो आपको हर जगह मिलता है, ओशंस हमारे पास सेवेंटी परसेंट पानी किसका है, ओशंस में है, तो ये तो आपको मिल जाता है। लेकिन फ्रेश वाटर की अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा बड़ा स्रोत क्या है, ग्लेशियर, हिमनद जो होते हैं, हिमनद में जितने भी फ्रेश वाटर है, मीठा पानी है, वो इकट्ठा होता है। तो glacier is the correct answer. ठीक है, चलो अगले सवाल पे बढ़े, क्वेश्चन नंबर एट पे। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया दरार घाटी के निर्माण में मदद करती है? दरार घाटी कह सकते हैं या इसको भ्रंश घाटी भी कहा जाता है। भ्रंश घाटी, रिफ्ट वैली की फॉर्मेशन के लिए किस चीज की रिक्वायरमेंट होती है? सीस्मिक एक्टिविटी मतलब भूकंप की जरूरत होती है, वॉल्केनिक इरप्शन की यानी ज्वालामुखी की, फोल्डिंग होती है या फॉल्टिंग होती है। रिफ्ट वैली मैंने आपको पहले भी क्लास में पढ़ाया है, जब मैं आपको सतपुड़ा के बारे में पढ़ा रही थी, सतपुड़ा विंध्या के बारे में, तो रिफ्ट वैली के बारे में आपको पढ़ाया था। तो मुझे बताइए जल्दी से कि क्या होगा करेक्ट आंसर। पहले पढ़ाया है आपको। रिफ्ट वैली किस चीज की वजह से बनती है? बिल्कुल करेक्ट आंसर है फॉल्टिंग के कारण बनती है। ठीक है, अब रिफ्ट वैली के अगर हम फिगर देख लें, यहाँ से समझो, मैंने आपको ये चीज पहले भी पढ़ाई थी कि अगर एक पूरा जैसे लैंडमास है, है ना, एक मान लो बड़ा सा पत्थर है, अब उसमें किसी भी तरीके के क्रैक जनरेट हो जाते हैं। मान लो यहाँ और यहाँ पे जैसे ये नजर आ रहा है, ये और ये यहाँ पे क्या हो गया, क्रैक जनरेट हो गया। अब ये क्रैक तो बन गया, क्रैक का मतलब हो गया पत्थर वहां से वीक हो गया, और दोनों तरफ ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या लग रहा है, फोर्स लग रहा है, खिंचाव पड़ रहा है। अब क्रैक पड़ गया है, दोनों तरफ खिंचाव पड़ रहा है, तो इसके कारण क्या हो सकता है? इसके कारण ये होगा कि ये जो बीच वाला हिस्सा है वो नीचे बैठ जाएगा, है ना। अगर कोई पत्थर है, मान लो पूरा एक जैसा है, आप दोनों को साइड से खींचोगे तो सेंटर वाला तो नीचे ही गिरेगा ना। जब ये सेंटर वाला नीचे गिरता है तो आपको नजर आएगा यहाँ पे ये देख रहे हो बहुत शार्प एजेस नजर आती हैं, है ना। यहाँ पे इन दोनों साइड पे आपको क्या नजर आएगा, शार्प एजेस नजर आती हैं। और ये जो बीच का पूरा हिस्सा बना है इसी को हम क्या कहते हैं, भ्रंश घाटी यानी रिफ्ट वैली। इसी को क्या कहा जाता है, रिफ्ट वैली। एग्जाम्पल जब मैंने आपको पढ़ाया था तो मैंने पढ़ाया था आपको सतपुड़ा और विंध्या के बारे में। तो सतपुड़ा, अब देखो दोनों तरफ क्या है, ऊंची पहाड़ टाइप की चीजें नजर आ रही हैं। तो यही क्या है, ये इसको मान लो ये है सतपुड़ा और यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, विंध्यन। और बीच में कौन सी घाटी है, रिफ्ट वैली है। इसमें कौन सी नदी बहती है, नर्मदा। ठीक है, तो एक तरफ विंध्या है, एक तरफ सतपुड़ा है और बीच में कौन सी नदी है, नर्मदा है। कैसी बनती है, भ्रंश घाटी है। फोल्डिंग के वजह से नहीं बल्कि फॉल्टिंग की वजह से। फॉल्ट यानी कमजोर हो जाते हैं पत्थर और वो खिसकते हैं तो बीच में बन जाती है भ्रंश घाटी। ठीक, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर नाइन। प्रसिद्ध रूर क्षेत्र किस महाद्वीप में स्थित है? The famous Ruhr region is located where? North America, Africa, Australia या यूरोप? रूर रीजन कहाँ पे मिलता है? रूर रीजन कहाँ पे मिलता है? देखो रूर रीजन जो है यूरोप का जर्मनी है, है ना। जर्मनी इलाके में बेसिकली अगर क्वेश्चन में जर्मनी लिखा होता तो बेहतर होता, बट जर्मनी है कहाँ पे, यूरोप में है। तो जर्मनी में है रूर रीजन, किस लिए जाना जाता है? क्योंकि सबसे ज्यादा मात्रा में जर्मनी के इस रूर रीजन से आपको क्या मिलता है, कोयला मिलता है, बिट्यूमिनस कोल। किस तरीके का कोल है, बिटुमिनस। बिटुमिनस कोल की एक तरीके से कह सकते हैं खदान है कहाँ पे, जर्मनी के रूर रीजन में, इसलिए रूर कहाँ पे माना जाता है, जर्मनी में। अब सवाल ये भी उठता है कि इंडिया का रूर रीजन किसे कहा जाता है? तो अगर इंडिया की रूर की हम बात करें तो वो है आपका छोटा नागपुर प्लेटू।
छोटा नागपुर का जो पठार है वहां पे भारत में सबसे ज्यादा कोयला पाया जाता है। इसी वजह से इंडिया का रूर किसे कहते हैं? छोटा नागपुर को कहते हैं। रूर है कहाँ? जर्मनी में है। क्या मिलता है? बिट्यूमिनस कोल मिलता है, तो इसलिए ये जाना जाता है। तीन प्रकार के कोल होते हैं, एक होता है एंथ्रासाइट, एक होता है बिट्यूमिनस, एक होता है लिग्नाइट और चौथा होता है पीट। पीट बिल्कुल बहुत ही खराब क्वालिटी का कोयला होता है, समझ लो बस लकड़ी ही होती है जो अभी कोयला बनना शुरू हुई है, ठीक है। सबसे अच्छी क्वालिटी होती है क्या? एंथ्रासाइट की, एंथ्रासाइट। और भारत में एंथ्रासाइट कहाँ मिलता है हमको? एंथ्रासाइट मिलता है सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर में, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। वैसे हाँ आप ये देख सकते हैं, ये है जर्मनी और ये है रूर का इलाका और यहीं से हमें क्या मिलता है? कोयला मिलता है। Next question, which one is the driest desert in the world? विश्व का सबसे शुष्क रेगिस्तान कौन सा है? मैंने इसके बारे में भी आपको कल की क्लास में पढ़ाया था। अटाकामा, कालाहारी, सहारा या फिर गोबी डेजर्ट। कहां पर है ये भी बताइएगा। अपने आप को हाइड्रेटेड रखना बहुत ज़रूरी है, है ना। जैसे ही ड्राइएस्ट डेजर्ट की बात आ गई मुझे पानी याद आ गया। चलिए, विश्व का सबसे सूखा रेगिस्तान कौन सा है? मैंने आपको बताया था इसके बारे में, अटाकामा डेजर्ट है, है ना, अटाकामा डेजर्ट है। गोबी डेजर्ट कहाँ है? सहारा डेजर्ट कहाँ है? सबकी लोकेशन बताइए। सहारा कहाँ पर है? अफ्रीका में है। गोबी कहाँ पर है आपका? तिब्बत में है, तिब्बत चाइना का जो एरिया लगता है वहां पर है। कालाहारी और अटाकामा दोनों डेजर्ट कहाँ पे है? अटाकामा तो है आपका साउथ अमेरिका में, साउथ अमेरिका में चिली के पास में है, अभी देखेंगे हम मैप में भी। कालाहारी डेजर्ट कहाँ है फटाफट बताइए क्विकली। कालाहारी भी कहाँ पर है? बिल्कुल सही, अफ्रीका में है। ठीक, सबसे ड्राई डेजर्ट, सबसे शुष्क डेजर्ट है आपका अटाकामा डेजर्ट। अगर मैप में देखो, देखो मैंने बताया था कि चिली का कंट्री है, चिली ये क्या है? सबसे पतली है ना, संकीर्ण कंट्री है, इसको भी हमने कल डिस्कस किया था। विश्व की सबसे पतली और लंबी कंट्री है चिली। चिली के ऊपर ही का ही हिस्सा जो है आपका अटाकामा डेजर्ट के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर है ये? साउथ अमेरिका में है। अर्जेंटीना और चिली, बोलीविया, पेरू के बॉर्डर के साथ ये शेयर होता है। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे बढ़ते हैं। गाजा पट्टी किन दो देशों के बीच में? भाई गाजा तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लगातार आप देख रहे हो गाजा न्यूज में आती है। किन्हीं दो कंट्रीज के बीच में वॉर चल रही है। अब नाम नहीं लेंगे किस दो कंट्री का, वरना आंसर पता चल जाएगा। गाजा स्ट्रिप कहाँ पर है, किन दो कंट्रीज के बीच में मानी जाती है, जल्दी से इसका आंसर दीजिए। Israel Jordan, Israel Saudi Arabia, Israel and Egypt या Israel and Palestine. Gaza Strip किन दो देशों के बीच में लोकेटेड है? चलो देखो, वैसे करेक्ट आंसर इसका क्या है, ऑप्शन नंबर सी है, इसराइल और इजिप्ट के साथ ये बॉर्डर शेयर होता है। आप देख रहे हैं अभी लगातार हमास है ना, हमास क्या कर रहा है, अटैक कर रहा है इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में लगातार वॉर चल रही है, सिविल वॉर चल रही है जिसमें हमास भी इन्वॉल्व है। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो रही है लगातार। यूएस, चाइना, रशिया इस पे वीटो भी कर रहे हैं, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में भी काफ़ी डिबेट चल रहा है इस पे। तो गाजा स्ट्रिप ज्योग्राफी के हिसाब से अगर हम बात करें तो इसराइल के सदर्न बैंक में है ये, और बॉर्डर किसके साथ शेयर करता है, भूमध्य सागर के साथ, मेडिटेरेनियन सी के साथ, और थोड़ा सा बॉर्डर उसका लगता है किसके साथ, इजिप्ट के साथ। ठीक, ऊपरी हिलासा इलाका जो है उसको कहा जाता है वेस्ट बैंक, उसका बॉर्डर लगता है ऊपर। लेकिन अगर आप ये देखें, ये है गाजा की पट्टी, ये है ना, ये छोटा सा इलाका जो है ये है गाजा की पट्टी। किसके साथ बॉर्डर शेयर हो रहा है, देखिए इसराइल और साथ में आपको देखने को मिल रहा है इजिप्ट के साथ। ठीक है, तो गाजा स्ट्रिप लगभग 140 स्क्वायर माइल्स का एरिया है, छोटी सी पट्टी है, that is sharing border between Israel and Egypt. Next question, Mekong river in Asia does not pass through which country? Asia में मेकोंग नदी किस नदी से, किस देश से होकर नहीं गुजरती है? मीकोंग नदी की बात कर रहे हैं, ठीक है, चाइना, थाईलैंड, लाओस या फिर मलेशिया। कौन सी कंट्री है जिससे मीकोंग नदी आपकी क्रॉस नहीं करती है? बहुत इंपॉर्टेंट नदी है ये एशिया की, अगर आपने एशिया का मैप देखा हो तो मीकोंग नदी आपको नजर आएगी उसमें। कौन सी ऐसी कंट्री है जिसके साथ, जिसमें मीकोंग नदी नहीं बहती है? चलिए करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, मलेशिया। देखो ये है मीकोंग नदी, शुरू कहाँ से हो रही है? चाइना में। एक लेक है, उसका नाम मैं बता देती हूँ आपको, लासा गोंगमा लेक। नाम खुद भी भूल जाते हैं हम, लासा गोंगमा।
एक लासा गोंगमा लेक है, वो क्या है, इसका स्रोत है, सोर्स है, वहाँ से ये नदी शुरू होती है। और देखिए कहाँ कहाँ जा रही है, चाइना कवर कर रही है, लाओस कवर कर रही है, थाईलैंड में टच कर रही है, कंबोडिया में जा रही है और लास्ट में क्या बना रही है, मीकोंग डेल्टा बना रही है। ठीक है, लास्ट में क्या बना रही है आपका, मीकोंग डेल्टा बना रही है। ये किस कंट्री को नहीं टच कर रही है, मलेशिया को ये टच नहीं कर रही है। चाइना, थाईलैंड और लाओस को ये क्या कर रही है, क्रॉस करती हुई निकलती है मीकोंग रिवर। इसको कहा जाता है ट्रांस, ट्रांस बाउंड्री रिवर, क्योंकि अलग-अलग कंट्रीज को क्रॉस कर रही है ना, तो इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांस बाउंड्री रिवर, राइट। चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़े। चलिए next question, which of the following deserts is famous for its deposits of nitrates? निम्नलिखित में से कौन सा रेगिस्तान नाइट्रेट के भंडार के लिए प्रसिद्ध है? अटाकामा, गोबी, सहारा या थार डेजर्ट? अभी मैंने आपको लोकेशन सबकी बताई, अब आप ये बताइए इसमें नाइट्रेट सबसे ज्यादा कहाँ मिलता है? अटाकामा डेजर्ट है, गोबी है, सहारा है या थार है? फटाफट सभी लोग आंसर करेंगे जितने भी लोग जुड़े हुए हैं। चलिए ओके, करेक्ट आंसर है इसका क्या, अपना India, obviously Thar desert India में है, है ना। राजस्थान का जो इलाका है, राजस्थान गुजरात का थोड़ा थोड़ा पोर्शन है, हरियाणा को टच करता है। तो थार डेजर्ट जो है अपना इंडिया का, उसमें सबसे ज्यादा मात्रा में क्या मिलता है आप, ठीक है, सबसे ज्यादा मात्रा में हमें क्या मिलता है, नाइट्रेट मिलता है। Option number D is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। किस कंट्री में रेड रिवर डेल्टा मिलता है? निम्नलिखित में से किस देश में आपको रेड रिवर डेल्टा मिलेगा? चाइना, थाईलैंड, मलेशिया या फिर वियतनाम? एशिया के बारे में बात करें, अभी हमने अफ्रीका को देखा, अब बात कर रहे हैं किसकी, एशिया की।
रेड रिवर डेल्टा हमें किस कंट्री में देखने को मिलता है, यानी किस देश में ये नदी आपकी क्रॉस करती हुई नजर आती है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वियतनाम। ठीक है, वियतनाम की जो कैपिटल सिटी है हनोई, वहां पे हमें देखने को मिलता है आपको आपका रेड रिवर डेल्टा। तो this is your Red River Delta, Vietnam है ये, और वियतनाम में ही क्या मिलता है हमें? Red river delta. अगर हम इसके सोर्स की बात करें कि ये नदी हमें कहाँ से शुरू होती हुई मिलती है, तो हेंगडुआन शान एक जगह है, हेंगडुआन शान, वहां से ये नदी क्या करती है, उत्पन्न होती है, शुरू होती है, हनोई को क्रॉस करती हुई जाती है ये और बनाती है रेड रिवर डेल्टा। इसको चाइना में इस नदी को कहा जाता है युआन रिवर। चाइना में ही इस चाइना में इस नदी को कहते हैं हम युआन रिवर, और रेड रिवर कहते हैं इसको कहाँ पे, वियतनाम में। चलो अगला सवाल, Great Rift Valley of the world passes through which of the following? विश्व की ग्रेट रिफ्ट घाटी निम्नलिखित में से किससे होकर गुजरती है? ग्रेट रिफ्ट वैली बहुत इंपॉर्टेंट है। Arabian Sea, Gulf of Oman, Red Sea या स्वेज कनाल। चलिए इसका आंसर दीजिए कि ग्रेट रिफ्ट वैली कहाँ पे मिलती है हमको, ठीक है, कहाँ पे मिल रही है ग्रेट रिफ्ट वैली, कहाँ पे मिलती है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अफ्रीका में मिलती है, ये तो पता है सबको, है ना। अफ्रीका से कौन कौन सी चीजें जुड़ी हुई हैं? सबसे इंपॉर्टेंट है लाल सागर, रेड सी, ठीक है। तो ग्रेट रिफ्ट वैली हमें मिलती है रेड सी में। कौन कौन सी कंट्रीज हैं इसको भी नोट डाउन कर लीजिए, कौन कौन सी कंट्रीज है जहां पे हमें ग्रेट रिफ्ट वैली मिलती है? Zambia, Zimbabwe, Malawi, Mozambique, Madagascar, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, Ethiopia और इरिट्रिया, ठीक है। ये इतनी सारी कंट्रीज है जहां से रिफ्ट वैली शुरू होती है। ये पूरा इलाका जो है ये रिफ्ट वैली का है और ये यहाँ से यहाँ तक जाता है। इन फ्यूचर ऐसा उम्मीद है कि ये जो पर्शियन आपका गल्फ है पूरा, है ना, ये भी फट के क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। यानी ओमान की कंट्री जो है ये पूरा इस अरेबियन पेनिनसुला से अलग अलग हो सकती है इन फ्यूचर। ये है आपका रेड सी, है ना, ये है आपका लाल सागर।
तो ये पूरी रिफ्ट वैली यहाँ से यहाँ तक जाती है। ये सारी कंट्रीज हैं जिनमें रिफ्ट वैली क्रॉस करती है अफ्रीका की। इंपॉर्टेंट है, मैप में इसको एक बार खुद से आ, मार्क करिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर सकती हूँ, बट मार्किंग आप खुद से जब तक नहीं करोगे तब तक वो समझ में नहीं आएगा। ठीक, तो ग्रेट रिफ्ट वैली अफ्रीका की, लाल सागर। Next question, highest height of the tide in the world has been recorded at. विश्व में ज्वार की सर्वाधिक ऊंचाई कहाँ दर्ज की गई है? Bay of Fundy, Gulf of Mexico यानी मेक्सिको की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी या फिर नॉर्थ सी। ठीक, कहाँ पे ज्वार भाटा मैंने पढ़ाया था आपको, बताइए कि सबसे ज्यादा कहाँ मिलता है। चलिए फटाफट इसका आंसर देंगे सभी लोग, ये कहाँ पे मिलती है। चलो क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर है Bay of Fundy. Bay of Fundy में कुछ ज्यादा ही ऊंची ज्वार मिलती है। अच्छा, ज्वार होती क्यों है, किसकी वजह से? चंद्रमा और सूरज के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, यानी ग्रेविटी के कारण होती है। ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है इस पे, पानी पे, है ना, पृथ्वी का पानी होता है उस पे ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है चंद्रमा और सूरज का दोनों का मिला करके। लेकिन कुछ ज्यादा ही अधिक ऊंचाई हमको मिलती है कहाँ पे? बे ऑफ फंडी में। क्यों? क्योंकि इसका जो शेप है कुछ इसी तरीके का है कि पानी जब एक बार एंटर करता है और जब वो ऊपर की तरफ खिंचता है तो वो बहुत ज्यादा ऊंचा हो जाता है। ये है आपका बे ऑफ फंडी। ये रहा आपका यूनाइटेड स्टेट्स। मैप में अगर आप ढूंढोगे तो एटलीस्ट आपको मिल तो जाएगा। यूएस है, ये रहा कनाडा, ठीक, Canada, US, Gulf of Maine और अटलांटिक ओशन। तो आप अगर मैप में ढूंढेंगे तो आपको बे ऑफ फंडी मिल जाएगा। एक बार खुद से इन चीजों को ढूंढिएगा। गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस यहाँ पे है, बहुत इंपॉर्टेंट नदी है सेंट लॉरेंस, यूएसए की इंपॉर्टेंट नदी सेंट लॉरेंस, उसका गल्फ है, खाड़ी है। उसी के नीचे अगर आप आओगे देखोगे तो आपको मिलेगा क्या? बे ऑफ फंडी, जहां पे सबसे ज्यादा ऊंचाई से ऊंचे क्या मिलते हैं आपको? ज्वार मिलते हैं। ठीक, चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। Question number 17, the earth surface is divided into dash number of tectonic plates. Tectonic याद है, पढ़ाया था, है ना, कि जब आ, ये प्लेटें हिलती हैं तो अर्थक्वेक आता है, वॉल्केनो आता है। तो अब आपको ये बताना है कि पृथ्वी की सतह को हमने कितनी टेक्टोनिक प्लेटों में विभाजित किया है, 4, 6, 8 या 10। क्वेश्चन नंबर 17, ठीक है। Number of major tectonic plates की बात हो रही है, छोटी वाली की बात नहीं हो रही है, बड़ी वालों की बात हो रही है। तो कितनी प्लेटों के लिए हमने डिवाइड किया है अपनी पृथ्वी को?
टेक्टोनिक प्लेटों के बारे में पढ़ाया था कि पृथ्वी की जो क्रस्ट होती है, भूपरपटी होती है, वो छोटे-छोटे भागों में कुछ इस तरीके से टूटी होती है। इसी में कुछ होती हैं ओशनिक प्लेटें, है ना, कुछ होती है महासागरीय प्लेटें और कुछ होती हैं कैसी, कॉन्टिनेंटल प्लेटें। ठीक है, तो अगर हम बात करें कि कितनी प्लेटों में डिवाइडेड है तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर एट। अब वो प्लेटें कौन-कौन सी हैं तो एक बार उनको भी नोट डाउन कर लीजिए। देखिए, पैसिफिक प्लेट, ये मेजर प्लेट है, मेजर प्लेट्स की बात हो रही है। Pacific plate, North American plate, South American plate, African plate, Eurasian plate, Indian plate और ये रहा लास्ट में आपका ऑस्ट्रेलियन प्लेट। ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक प्लेट रह गई, ये अंटार्कटिका वाली, ये रही अंटार्कटिका की प्लेट। तो टोटल प्लेटें आठ हैं, एट प्लेट्स, मेजर प्लेटों की बात हो रही है। पूरे विश्व में अगर आप देखें तो ये प्लेटें हैं। देखो पैसिफिक वाली प्लेट कैसी है, ऑब्वियसली ओशन की है, महासागर की है। वहीं साउथ अमेरिका को देखें और नॉर्थ अमेरिका को, तो ये दोनों हैं, कुछ पोर्शन ये पानी का भी लेती हैं और कुछ पोर्शन इनका लैंड का भी है। तो कौन कौन सी प्लेट्स हैं? Pacific, North America, South America, Africa, Eurasia, मतलब यूरेशिया में यूरोप और एशिया दोनों इंक्लूडेड है, ठीक। फिर इंडियन, ऑस्ट्रेलियन और लास्ट में आपकी यहाँ पे ये रही अंटार्कटिका की प्लेट। डन। चलो, Which tectonic plate is located north of New Guinea Island? कौन सी टेक्टोनिक प्लेट न्यू गिनी के उत्तर में स्थित है? तो अगर आप अभी ध्यान से देखा होता मैप तो आपको पता चल जाता। नाज़का, कैरोलाइन, कोकोज या स्कोटिया प्लेट, स्कोशिया है ना, कोकोज, स्कोशिया, कैरोलाइन या नाज़का। क्वेश्चन नंबर एटीन। चलिए फटाफट इसका आंसर देंगे सभी लोग।
चलिए करेक्ट आंसर है option number C, Cocos plate, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आई थिंक इसमें आपको कोकोस प्लेट नहीं नजर आ रही है, स्कोशिया प्लेट है, नास्का प्लेट है, ये रही, दिख गई, ये रही कोकोस प्लेट, ये यहाँ पे नजर आ रही है, ये ये आपकी कोकोस प्लेट है। यहाँ पे कौन सी प्लेट है? जुआन डी फूका, तो ये एक माइनर प्लेट है, बड़ी वाली प्लेटें तो हमने देख ली, ये छोटी प्लेटें हैं, जुआन डी फूका। ये है आपकी नाजका प्लेट, यहाँ पे ये है नाजका प्लेट। फिर अफ्रीका की तरफ आ जाएं तो यहाँ पे मिलेगी आपको सोमाली प्लेट, ये पूरा एरिया जो दिख रहा है, और यहीं पे एक छोटी प्लेट और है अरेबियन प्लेट, है ना, अरेबियन प्लेट, और इधर है आपकी फिलीपींस की प्लेट, फिलीपींस, ठीक। चलो इस तरीके से भी देख सकते हो, मैंने उस वाले मैप में भी दिखा दिया, आप इसमें भी देख सकते हैं, ये प्लेटों की बाउंड्री सारी बनी हुई है। Juan de Fuca, Cocos, Nazca, Caribbean, Arabian, Philippine, ये सारी प्लेटें कैसी हैं? माइनर प्लेटें हैं। मेजर प्लेटें आठ प्लेटें हैं, बाकी ये माइनर प्लेट्स हैं। Next question, Saint Paul Ridge कहाँ पर है? सेंट पॉल रिज कहाँ पे लोकेटेड है? Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific या Mediterranean? Question number 19, Saint Paul का रिज कहाँ पर है? I know Holi के बाद थोड़ा सा पढ़ने में मन नहीं लग रहा होगा, लेकिन ज़रूरी है पढ़ना बेटा। वर्ल्ड मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। इनफैक्ट ये जो कुछ क्वेश्चंस मैं आपको करा रही हूँ ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत बहुत पूछे जाते हैं। चलो सेंट पॉल रिज को अगर देखोगे तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? हिंद महासागर में, इंडियन ओशन में, ठीक है। देखो ये है आपका अफ्रीका, ये है साउथ अमेरिका, और ये पूरा बीच में आपको मिलेगा सेंट पॉल का रिज, सेंट पॉल रिज आपको मिलेगा, ठीक है। चलो next question, in which of the following ocean Falkland current flows? Falkland धारा जो है, महासागरीय धारा, ये कौन से ओशन में बहती है? फॉकलैंड आइलैंड अगर पता होगा तो आप बता सकते हो। Indian Ocean, Arctic Ocean, Atlantic या फिर पैसिफिक। 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ज्यादा नहीं, जैसे हम हमेशा करते हैं 25 क्वेश्चंस, हमारा टारगेट वही है, 25 क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे। फॉकलैंड करंट कहाँ पर है?
चलो करेक्ट आंसर है option number C, Atlantic Ocean में है फॉकलैंड करंट। ये देखिए, ठीक है, अम, अगर आप पूरा ये देखें साउथ अटलांटिक ओशन है ना, दक्षिणी अटलांटिक ओशन अगर आप देखेंगे तो वहां पे आपको मिलेगा ये है फॉकलैंड करंट। तो कहाँ पे मिल रहा है? साउथ अमेरिका के ईस्टर्न कोस्ट पे, यानी पूर्वी तट पे आपको कौन सा करंट मिल रहा है? ये है आपका फॉकलैंड करंट, ठीक है, फॉकलैंड करंट। ये करंट कैसा है? क्योंकि ये ध्रुवों से पोल की तरफ, सॉरी ध्रुवों से इक्वेटर की तरफ जा रहा है, तो ये कैसा करंट है? कोल्ड करंट है। कैसा करंट है? कोल्ड करंट है। चलो अगला सवाल, थ्री गॉर्जेस डैम कहाँ पे लोकेटेड है? थ्री गॉर्जेस बांध किस प्रांत में स्थित है? चिंगाई, सिचुआन, हुनान या हुबेई? चाइना में है ये तो हमें पता है, ये बताना है कि किस प्रांत में लोकेटेड है, प्रोविंस में। किंघाई, सिचुआन, हुनान या हुबेई? चलिए क्विकली इसका आंसर देंगे सभी लोग। वैसे थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, चाइना में है थ्री गॉर्जेस डैम, ये तो हमें मालूम है। चाइना के कौन सा प्रोविंस है ये तो नहीं पता था, बट चलिए करेक्ट आंसर आपको बता देते हैं। करेक्ट आंसर है हुबेई, ठीक, करेक्ट आंसर है आपका क्या? हुबेई। कुछ इस तरीके का नजर आता है आपका ये थ्री गॉर्जेस डैम चाइना का। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? Which is the most stable ecosystem? Desert मरुस्थल होता है, पहाड़ होते हैं, ओशंस होते हैं या फॉरेस्ट होता है? मोस्ट स्टेबल, स्टेबल का मतलब है कि बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं होती है, अगर कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस ना हो पर्यावरण में तो ये स्टेबल रहेगा, और अगर चेंजेस होते भी हैं तो इसमें बहुत देर में असर पड़ता है। तो कौन सा इकोसिस्टम ऐसा होगा? डेजर्ट का है, माउंटेन का है, ओशन का है या फॉरेस्ट का है? थोड़ा सा दिमाग लगाइए, इसका करेक्ट आंसर आपको मिल जाएगा। देखो बिल्कुल सही आंसर दिया है कि करेक्ट है ओशन। ओशन जो आपका इकोसिस्टम होता है यानी सागर का जो पारिस्थितिकी तंत्र है ये सबसे ज्यादा स्थिर होता है, ठीक। अगला सवाल, sorry, the line joining the areas having same rainfall, उसे हम क्या बोलते हैं? समान वर्षा वाले क्षेत्रों को एक रेखा जोड़ती है तो उस रेखा को हम क्या बोलते हैं? आइसोबार, आइसोहाइट, आइसोथर्म या आइसोहलाइन। इसका हिंदी अनुवाद यही होता है, मतलब इसको यही कहा जाता है, आइसोबार का आइसोबार कहते हैं, आइसोहाइट को आइसोहाइट ही कहते हैं।
थोड़ा थोड़ा अंदाजा लगा सकते हैं अगर आप शब्दों का संधि विच्छेद करें थोड़ा सा तो आंसर मिल सकता है आपको इसका। चलो करेक्ट आंसर है आइसोहाइट। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या है? आइसोहाइट। आइसोबार किस चीज के लिए है? ऑब्वियसली एयर प्रेशर के लिए, बार है ना, वायु दाब के लिए है। थर्म किसके लिए है? टेम्परेचर के लिए है कि अगर कई सारी जगहें ऐसी हैं जिनका तापमान कैसा होता है एक जैसा, तो उनको आइसोथर्म से जोड़ते हैं। आइसोहलाइन किस लिए होता है? सैलिनिटी के लिए, यानी लवणता जिस हिसाब से है अगर जोड़ोगे तो उसे हम बोलेंगे आइसोहलाइन। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। जैसे इसी तरीके की लाइंस बनी होती है ना, ये एक जैसी टेम्परेचर वाले एरिया को एक साथ ही रेनफॉल वाले एरिया को जोड़ रही है। Next question, in which of the following places the sun will rise the earliest? निम्नलिखित में से किस स्थान पर सूर्य सबसे पहले उगेगा? न्यूयॉर्क में, टोक्यो में, नई दिल्ली में या हांगकांग में? क्वेश्चन नंबर 24 सेशन का सेकेंड लास्ट सवाल है। इसको हम क्या कहते हैं? टोक्यो को यानी जापान को लैंड ऑफ राइजिंग सन कहते हैं। अगर जापान के आप जापान के अगर आप आ, क्या बोलते हैं फ्लैग को, अगर आप इनके फ्लैग को भी देखें तो आपको देखेंगे व्हाइट कलर का बैकग्राउंड है और उसमें यहाँ पे ऐसे रेड कलर का एक चक्र बना हुआ है, वो सन को इंडिकेट करता है, सूरज को। क्योंकि टोक्यो में, जापान में सबसे पहले सूरज उगता है, इस वजह से इसको लैंड ऑफ राइजिंग सन भी कहते हैं। इनफैक्ट इनका ध्वज भी इस चीज की पुष्टि करता है। क्वेश्चन नंबर 25 सेशन का आखिरी सवाल है, इसके बाद आपको छोड़ देंगे। जुबा किसकी राजधानी है? Juba is the capital of South Sudan, Egypt, Uganda या फिर कैमरून। जुबा किसकी राजधानी है? चलो करेक्ट आंसर बता देते हैं। करेक्ट आंसर है साउथ सूडान। साउथ सूडान की कैपिटल क्या है? जुबा। इसी के साथ हम अपने सेशन को समाप्त करते हैं। आई होप आज का सेशन आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा और बहुत सारी नई इन्फॉर्मेशन आपको सीखने को मिली होगी।
अफ्रीका का मैप है, चाहे तो देख सकते हैं, वैसे एटलस में आप देखेंगे तो ज़्यादा बेहतर होता है कि आप अपने एटलस में खुद से चीज़ों को मार्क करो, लाइंस बनाओ तो ज़्यादा चीज़ें याद रह जाती हैं। ठीक, चलो अगर सेशन का पीडीएफ चाहिए तो आपको मिल जाएगा कहाँ, मेरे टेलीग्राम चैनल पे जीएस बाय फरिया मैम। आप इसको स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हैं, इस पे चैट ग्रुप भी है तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। कोई डाउट कोई क्वेश्चन हो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। आई होप सेशन समझ में आया होगा, पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो इसको ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, और कल फिर से मिलेंगे हम शाम में चार बजे एक बार और नए इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के साथ। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का मेरे साथ जुड़ने के लिए। Thank you very much.